क्या मेवाड़ में एक बार फिर कांग्रेस वही सीटें लाने की कोशिश कर रही है जो मोहनलाल सुखाड़िया के ज़माने में हुआ करती थी? हालांकि पिछले चार चुनावों से गुलाबचंद कटारिया के एक तरफा राज के चलते मेवाड़ में बीजेपी पूरी तरह मजबूत थी, लेकिन जैसे ही उन्हें यहाँ से विदा करके असम का राज्यपाल बनाया गया, एक बार फिर कांग्रेस इसे स्वर्णिम मुद्दा मानते हुए किसी न किसी तरीके से मेवाड़ में फिर कांग्रेस को जिताने में लगने की पूरी कोशिश कर रही है। आप सुन रहे हैं ठीक, हम बात कर रहे हैं उदयपुर की। उदयपुर शहर से जहां एक्सपेरिमेंटल प्रयोग के तौर पर कांग्रेस एक बार फिर दो बड़े चेहरों को लेकर दाव खेलने की कोशिश कर रही है। दिल्ली से आने वाले, हालांकि अपने आप को उदयपुर का बताने वाले गौरव वल्लभ, कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता, लगातार प्रयास कर रहे हैं। उदयपुर के एक इलाके में उन्होंने फ्लैट लिया है, लगातार लोगों से व्यक्तिगत मुलाकातों का दौर जारी है। इसी बीच अशोक गहलोत के करीबी दिनेश खोडनिया, जो डूंगरपुर के सागवाड़ा से आते हैं, लगातार उदयपुर में सक्रिय हैं। समाज के अलग-अलग पदाधिकारियों से मुलाकात कर रहे हैं, मुलाकात के साथ-साथ समर्थन मांग रहे हैं और समर्थन के बहाने कहीं न कहीं सरकार से हर संभव सरकारी मदद भी दिलवाने की भरसक कोशिश हो रही है, वादे हो रहे हैं। लेकिन ऐसे में बड़ा सवाल ये कि क्या बाहरी नेताओं को मौका मिलेगा तो स्थानीय कहाँ जाएगा? कुछ इसी तरह का पोस्टर वार उदयपुर में तमाम सड़कों पर आप देख सकते हैं। तमाम शहर की बाज़ारों की स्थिति ये है कि तमाम इलाकों में पोस्टर्स लगे हुए हैं, बाहरी का विरोध होगा, व्यक्ति स्थानीय होना चाहिए। हालांकि स्थानीय की बात बीजेपी में भी हो रही है, लेकिन यहाँ बाहरी की आने की संभावना कम है। ऐसे में बीजेपी के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा स्थिति खराब यहाँ कांग्रेस की नज़र आ रही है। गौरव वल्लभ जहाँ अपने टिकट को एश्योर मानते हुए लगातार व्यक्तिगत संबंधों में जुटे हुए हैं और शहर की सड़कों पर आपणो गौरव आपणो उदयपुर नाम के पोस्टर्स हैं, तो दिनेश खोडनिया भी एक के बाद एक लगातार ताबड़तोड़ दौरे कर रहे हैं, समाजों के लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, प्रबुद्ध जीवियों से मुलाकात कर रहे हैं, महिलाओं के सम्मेलन में जा रहे हैं, किसी न किसी बहाने ज़्यादा से ज़्यादा आम जन से मिलने की कोशिश है। तो क्या गौरव वल्लभ को टिकट मिलेगा तो दिनेश खोडनिया जो सीएम गहलोत के काफ़ी करीबी हैं, सारा मेवाड़ और वागड़ का दारोमदार कहीं न कहीं पदाधिकारियों से लेकर तमाम काम जो हैं कहीं न कहीं उनके भरोसे कहे जाते हैं, उन्हें मिलेगा। और इसके साथ साथ स्थानीय को कैसे मैनेज करेगी कांग्रेस, क्योंकि यहाँ पर स्थानीय में पंकज शर्मा, दिनेश श्रीमाली, राजीव सुवालका, गोपाल शर्मा, लाल सिंह झाला, कई बड़े नाम हैं। हालांकि 36 लोगों ने यहाँ से दावेदारी पेश की है, मगर कांग्रेस यहाँ पर पूरी तरह से गुटबाजी में नज़र आती है।
हाल ही के दौरे की बात कर लीजिए, पवन खेड़ा जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, उदयपुर आए, उनसे पूछा गया कि क्या मौका कांग्रेस किसे देगी, तो उन्होंने कहा मुझे लगता है जिसे उदयपुर की समझ हो, जिसे उदयपुर की गलियों की समझ हो, उसे मौका मिलना चाहिए। ऐसे में क्या वो खुले तौर पर नहीं लेकिन दबी जुबान में इशारों ही इशारों में गौरव वल्लभ और दिनेश खोड़निया का विरोध कर रहे हैं। हालांकि वो संगठन की गरिमा बताकर उस सवाल को टालते रहे, मगर कहीं ना कहीं उदयपुर में इस बार स्थानीय वर्सेस बाहरी का मुद्दा पूरी तरह से हावी नज़र आ रहा है। आप बात इसके अलावा मेवाड़ की अन्य सीटों की करेंगे और उदयपुर जिले की खास तौर पर करते हैं तो यहाँ पर तीन सीटें अनारक्षित हैं जहाँ पर कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। इसमें प्रमुख तौर पर उदयपुर शहर शामिल है। इसके अलावा कांग्रेस में मावली में भी गुटबाजी की स्थिति लगभग एक सी नज़र आती है। राज्य मंत्री का दर्जा पा चुके जगदीश राज श्रीमाली मावली से टिकट चाहते हैं तो सीपी जोशी गुट से आने वाले और वर्तमान में प्रधान पुष्कर डांगी टिकट चाहते हैं। पुष्कर डांगी यहाँ पर एक बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन एक बार वो पूरे दमखम के साथ फिर मैदान में लगे हुए हैं इस आस में कि उन्हें टिकट मिलेगा और वो ओबीसी वोट बैंक के सहारे कहीं ना कहीं इस बार फिर कांग्रेस को जीत दिलाएंगे और टिकट के साथ साथ विधायक बनकर विधानसभा पहुंचेंगे। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल ये कि कांग्रेस को मौका इसलिए भी मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर धर्मनारायण जोशी जो बीजेपी के विधायक हैं उनकी सर्वाधिक एंटी इनकम्बेंसी थी और इसी एंटी इनकम्बेंसी का फ़ायदा मावली में कांग्रेस उठाना चाहती है। हालांकि पायलट गुट से आने वाले गोवर्धन सिंह चौहान, उनके भाई गोपाल सिंह चौहान, जीत सिंह चुंडावत, तमाम लोग भी दावेदारी कर रहे हैं, मगर गुटबाजी को लेकर स्थिति यहाँ ठीक है। मगर स्थिति बात वही कि पुष्कर डांगी क्या ओबीसी वोट बैंक के सहारे जीत पाएंगे। वल्लभनगर की बात की जाए तो वल्लभनगर में भी उपचुनाव में जीती प्रीति शक्तावत एक बार फिर मैदान में है, फिर दावेदारी को लेकर पूरी कोशिश कर रही है। हालांकि वहां पर भी गुटबाजी है, भीम सिंह चुंडावत, कुबेर सिंह चावड़ा और इसके अलावा प्रीति शक्तावत के करीबी रहे एक युवा नेता भी उनसे अलग चल रहे हैं, कुंदन सिंह नाम के शख्स अलग चल रहे हैं और इस बात की चर्चा सर्वाधिक यहाँ पर विधानसभा में हो रही है। तो गुटबाजी से लगातार उदयपुर भी किसी तरह से अछूता नहीं है, किसी भी तरह से पीछे नहीं है। इसके अलावा माइनॉरिटीज़ की बात की जाए, उदयपुर में हम अगर अल्पसंख्यकों की बात करें तो यहाँ पर नाराज़गी है कि पिछले पाँच सालों में किसी भी तरह से न यूआईटी चेयरमैन की घोषणा हुई, न मुसलमान समाज से, मुस्लिम समाज से किसी को भी प्रतिनिधित्व का मौका मिला। ऐसे में अल्पसंख्यक वोट को किस तरह साधे गहलोत के लिए, सरकार के लिए और ख़ासतौर पर यहाँ के स्थानीय संगठन के लिए बड़ी चिंता है। इसके अलावा अगर आप महत्वपूर्ण सीट की बात करेंगे तो यहाँ पर उदयपुर ग्रामीण, जहाँ लगातार खेमराज कटारा का परिवार का दबदबा रहा है। खेमराज कटारा के बाद उनकी पत्नी सज्जन कटारा मैदान में आई, उसके बाद 2018 में विवेक कटारा जीते थे।
दो बार लगातार यहाँ पर माँ बेटे चुनाव हारे हैं, लेकिन तीसरी बार फिर कटारा परिवार से विवेक ने अपनी दावेदारी ठोक दी है। लगातार वो यहाँ से टिकट की मांग रख रहे हैं, लॉबिंग के प्रयास जारी है। लेकिन इस बीच बड़ा सवाल ये कि जो कटारा परिवार की आम कार्यकर्ताओं, आम लोगों से जो दूरी है, उसे कांग्रेस किस तरह से देखेगी और क्या टिकट पाकर भी दो बार हारने के बाद तीसरी बार हारने के लिए कांग्रेस टिकट देगी? असल में सज्जन कटारा के पुत्र खेमराज कटारा की पत्नी विवेक कटारा यहाँ से चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन एक बार फिर वो सीपी जोशी गुट से आते हैं, चाह रहे हैं टिकट मिल जाए, लेकिन आम कार्यकर्ताओं में यही कि कब तक इस परिवार को झेला जाए, अब किसी नए या युवा व्यक्ति को मौका मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर किसी ढंग के या प्रबल उम्मीदवार की संभावनाएं कम नज़र आती है। ऐसे में कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि परिवार तो कहीं ना कहीं कटारा ही रहेगा जो टिकट लाएगा। कुल मिलाकर उदयपुर की चार महत्वपूर्ण सीटों की बात हम कर रहे हैं। उदयपुर ग्रामीण वो विधानसभा सीट है जहां पर सर्वाधिक गुटबाजी के बीच उनके सामने चुनाव लगातार जीतने वाले हैं फूल सिंह मीणा। दो बार वहां से 2013 और 18 में चुनाव जीते हैं और कहीं ना कहीं उनकी लोकप्रियता इतनी ज़्यादा है कि वो बच्चों से लेकर बूढ़ों तक किसी न किसी रूप में मान मनोबल के जरिए हाथ जोड़कर सबसे व्यवहार रखते हैं। उनके व्यवहार के बीच सबसे नहीं मिलने वाले विवेक कटारा की दौड़ है। हालांकि यहाँ पर कांग्रेसी लालूराम मीणा, शारदा रोत अन्य लोगों को लाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर सवाल यही कि उदयपुर में कांग्रेस इस गुटबाजी से कैसे निपटेगी। जो गुटबाजी पहले उदयपुर ग्रामीण में हुआ करती थी, जो गुटबाजी मावली में हुआ करती थी, वल्लभ नगर में थी, उसको ज़्यादा बढ़ाकर अब सबसे ज़्यादा गुटबाजी इसी सीट पर आ चुकी है। कटारे के जाने के बाद कांग्रेस इस मौके को भुनाना चाहती है, मगर कैसे? इस तरह की गुटबाजी के बीच तमाम तस्वीरें लगातार उदयपुर में खास हो आम बन चुकी है कि इस गुटबाजी से नहीं निपटे तो कैसे बाहरी व्यक्ति यहाँ आएंगे और चुनाव लड़ेंगे। दबे मुंह कांग्रेसी कहने से नहीं चूक रहे हैं कि जिन्हें उदयपुर के कितने वार्ड हैं, कितनी गलियां हैं, कितने प्रमुख बाजार हैं और किस तरह की ओवरऑल समीकरण है उसकी समझ नहीं है, वो कैसे चुनाव लड़ेंगे और हमें उन्हें कैसे चुनाव जिताएंगे। तो फिलहाल उदयपुर में कांग्रेस पूरी तरह से गुटबाजी से परेशान है। शहर में ख़ासतौर पर बाहरी का विरोध है और यहाँ पर राहुल गांधी की बात कहते हुए गौरव वल्लभ के समर्थक उनके लिए प्रयास कर रहे हैं, तो खोडनिया जैन समाज को साथ लेकर अपनी सियासत साध रहे हैं। सतीश शर्मा, rajasthan Tak, उदयपुर।